Friends, welcome back to my channel. आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ कर्ज मुक्ति के उपाय, वो भी आपकी राशि के हिसाब से। राशि के हिसाब से यदि कोई भी चीज़ें, कोई भी उपाय अपनाया जाए तो इसका दस गुना परिणाम मिलता है, क्योंकि प्रत्येक व्यक्ति की कोई ना कोई राशि होती है और उस राशि के हिसाब से ही उसके इर्द गिर्द चीज़ें घटित होती हैं उसके पूरी लाइफ टाइम में। तो आइए जानते हैं कि आपको अपनी राशि के हिसाब से कर्ज मुक्ति के लिए कौन से उपाय अपनाने चाहिए। सबसे पहले मेष राशि। मेष राशि वालों को गणेश जी की पूजा करनी चाहिए और नित्य सुबह गणपति जी को फूल अर्पण करना चाहिए। दूसरी जो राशि है वो है वृष राशि। वृष राशि के लोगों के लिए माँ लक्ष्मी की पूजा बहुत ही अच्छी फलदायी होती है और नित्य माँ लक्ष्मी को लाल फूल अर्पण करें। मिथुन राशि वालों को कर्ज मुक्ति के लिए हनुमान जी की पूजा करनी चाहिए। हनुमान जी की पूजा करें और सुबह शाम हनुमान चालीसा का पाठ करें। हनुमान जी के समक्ष घी का दीपक जलाएँ। कर्क राशि वालों को केले के वृक्ष की पूजा करनी चाहिए और गुरुवार के दिन केले के वृक्ष के नीचे दीपक जलाना चाहिए। सिंह राशि वालों को पीपल के वृक्ष की पूजा करनी चाहिए। शनिवार के दिन पीपल के नीचे दिया जलाएँ और पीपल पर जल अर्पण करें। कन्या राशि वालों को कर्ज मुक्ति के लिए भगवान शिव को जल अर्पित करना चाहिए। धन प्राप्ति के लिए भगवान शिव को जल अर्पण करना बेहद ही शुभ माना जाता है, खासकर कन्या राशि वालों के लिए। तुला राशि के लोगों के लिए कर्ज मुक्ति के लिए विष्णु सहस्त्र नाम का पाठ करें। यदि आप विष्णु सहस्त्र नाम का पाठ ना भी कर सके तो ओम नमो भगवते वासुदेवाय मंत्र का 108 माला जाप लें या 108 बार आप इस मंत्र को जप कर सकते हैं और पीले वस्त्र धारण करें। अगली जो राशि है वो है वृश्चिक राशि। वृश्चिक राशि के लोगों को तुलसी का दल अर्पण करना चाहिए मंगलवार के दिन श्री हरि भगवान को। अगली जो राशि है वो है धनु राशि। धनु राशि के लोगों को कर्ज मुक्ति के लिए विष्णु और लक्ष्मी की पूजा करनी चाहिए। नित्य सुबह शाम भगवान विष्णु और माता लक्ष्मी की पूजा करें, उनके समक्ष घी का दीपक जलाएँ, इससे निश्चित ही कर्ज मुक्ति मिलेगी। अगली राशि है मकर राशि। मकर राशि के लोगों को नित्य गणेश जी की पूजा करनी चाहिए और बुधवार के दिन गणेश जी को हरी इलायची अर्पण करना चाहिए। अगली राशि है कुंभ राशि। कुंभ राशि वालों को शिवलिंग पर जल अर्पण करना चाहिए सोमवार के दिन। अगली राशि है मीन राशि। मीन राशि वालों को सूर्य देव को जल अर्पण करना चाहिए नित्य सवेरे। तो फ्रेंड्स, आई होप आपके लिए ये जानकारी लाभप्रद होगी। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो वीडियो को ज़रूर सब्सक्राइब करें और लाइक करें। Thank you.